दोस्तों, आपको पता ही है कि पुलिस विभाग में अलग अलग तरह के बहुत से पद होते हैं। सभी पदों पर अलग अलग कार्य करने होते हैं और उनकी अलग अलग ही पावर होती है। तो पुलिस विभाग की सभी Rank, उनके insignia यानी बिल्ला और वेतन के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो सबसे पहली Rank होती है पुलिस कांस्टेबल की, जिनकी 12th पास पर भर्ती की जाती है। इनके कंधे पर एक खाली पट्टी होती है जिस पर कोई स्टार नहीं होता। इनकी salary प्रति माह 20,000 से 45,000 रुपए के लगभग होती है। दूसरी Rank होती है Senior Constable की, जो पुलिस कांस्टेबल के कुछ सालों के बाद प्रमोशन होने के बाद बनते हैं। इनके कंधे पर एक खाली पट्टी होती है जिस पर कोई स्टार नहीं होता, लेकिन साइड में दो शेवरॉन लगी एक पट्टी होती है। लेकिन महाराष्ट्र में इस तरह का insignia होता है। इन्हें प्रति माह 32,000 से 50,000 रुपए वेतन मिलता है। तीसरी Rank होती है हेड कांस्टेबल की, जिन्हें हम हवलदार भी कहते हैं। ज्यादातर राज्यों में हेड कांस्टेबल कांस्टेबल से प्रमोशन होने के बाद बनते हैं, लेकिन दिल्ली में इस पद के लिए भी डायरेक्ट भर्ती की जाती है। इनके कंधे पर एक खाली पट्टी होती है जिस पर कोई स्टार नहीं होता, लेकिन साइड में 3 शेवरॉन लगी एक पट्टी होती है। महाराष्ट्र में इस तरह का insignia होता है। इन्हें प्रति माह 37,000 से 54,000 रुपए के लगभग वेतन मिलता है। अगली Rank होती है ASI की, यानी असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की, जिसे हिंदी में सहायक उप निरीक्षक कहते हैं। इन्हें पुलिस चौकी का या इन्वेस्टिगेशन सेंटर्स का इंचार्ज बनाया जा सकता है। Assistant sub inspector head constable के 5 से 7 साल के बाद प्रमोशन होने पर बनते हैं। इनके कंधे पर एक स्टार लगा होता है और लाल नीले रंग की दो पट्टी होती है। इन्हें प्रति माह 55,000 रुपये से 60,000 रुपये के लगभग वेतन मिलता है। अगली Rank होती है सब इंस्पेक्टर की, जिसे दरोगा या उप निरीक्षक कहते हैं, जो कि पुलिस चौकी का इंचार्ज होता है और उसका सभी कार्यभार संभालता है। दरोगा दो तरह से बनते हैं, डायरेक्ट भर्ती से और दूसरा प्रमोशन के थ्रू। तो ग्रेजुएशन बेस पर भी दरोगा की भर्ती की जाती है और दूसरा असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर से प्रमोशन होने के बाद भी दरोगा बनते हैं। इनके कंधे पर 2 स्टार लगे होते हैं और साथ ही लाल नीले रंग की पट्टी होती है। इन्हें प्रति माह 45,000 से 70,000 रुपए के लगभग वेतन मिलता है। अगली Rank होती है API की, यानी असिस्टेंट पुलिस इंस्पेक्टर की, जिसे हिंदी में सहायक पुलिस निरीक्षक कहते हैं और यह पद सिर्फ महाराष्ट्र पुलिस में ही होता है, जहां पर सब इंस्पेक्टर से प्रमोशन होने के बाद असिस्टेंट पुलिस इंस्पेक्टर बनते हैं। इनके कंधे पर 3 स्टार होते हैं और नीचे एक लाल रंग की पट्टी होती है। इन्हें प्रति माह 58,000 से 72,000 रुपए के लगभग वेतन मिलता है। अगली रैंक होती है पुलिस इंस्पेक्टर की, जिसे हिंदी में पुलिस निरीक्षक कहते हैं, जो कि पुलिस स्टेशन का इंचार्ज होता है। इनकी डायरेक्ट भर्ती नहीं होती, जबकि सब इंस्पेक्टर से प्रमोशन होने के बाद ही पुलिस इंस्पेक्टर बनते हैं। जबकि महाराष्ट्र में असिस्टेंट पुलिस इंस्पेक्टर से प्रमोशन होने पर पुलिस इंस्पेक्टर बनते हैं। इनके कंधे पर 3 स्टार लगे होते हैं और लाल नीले रंग की 2 पट्टियां होती है। इन्हें प्रति माह 60,000 रुपए से 78,000 रुपए के लगभग वेतन मिलता है। अगली रैंक होती है डीएसपी यानी डिप्टी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस की, जिसे हिंदी में उप पुलिस अधीक्षक कहते हैं। इनके कंधे पर 3 स्टार होते हैं और राज्य का नाम लिखा होता है। मेट्रो सिटीज में इसी पद को एसीपी यानी असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ पुलिस के नाम से भी जाना जाता है, जिसे हिंदी में सहायक पुलिस उपायुक्त कहते हैं। इन्हें प्रति माह 65,000 से 80,000 रुपए के लगभग वेतन मिलता है। अगली रैंक होती है एएसपी यानी असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस की, जिसे हिंदी में सहायक पुलिस अधीक्षक कहते हैं। दरअसल यह आईपीएस ऑफिसर के ट्रेनिंग पीरियड का समय होता है। इसमें फर्स्ट ईयर में इनके कंधे पर 1 स्टार और आईपीएस लिखा होता है, सेकेंड ईयर में 2 स्टार और आईपीएस लिखा होता है और थर्ड ईयर में 3 स्टार और आईपीएस लिखा होता है। और फिर ट्रेनिंग पूरी होने के बाद ये बनते हैं एडिशनल एसपी यानी एडिशनल सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस, जिसे हिंदी में अपर पुलिस अधीक्षक कहते हैं। इनके कंधे पर एक अशोक स्तंभ का चिन्ह और उसके नीचे आईपीएस लिखा होता है। जबकि मेट्रो सिटीज में इसी पोस्ट को additional deputy commissioner of police के नाम से जाना जाता है, जिसे हिंदी में अतिरिक्त पुलिस उपायुक्त कहते हैं। इन्हें प्रति माह 72,000 से 85,000 रुपए के लगभग वेतन मिलता है। अगली रैंक होती है एसपी की, जिसका पूरा नाम सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस होता है, जिसे हिंदी में पुलिस अधीक्षक कहते हैं, जो कि एडिशनल एसपी के प्रमोशन होने के बाद बनते हैं। इनके कंधे पर एक अशोक स्तंभ का चिन्ह और एक स्टार होता है और उसके नीचे आईपीएस लिखा होता है। और मेट्रो सिटीज में इसी पोस्ट को डीसीपी यानी deputy commissioner of police junior management grade के नाम से जाना जाता है। इन्हें प्रति माह 78,000 से 90,000 रुपए के लगभग वेतन मिलता है। अगली रैंक होती है एसएसपी यानी सीनियर सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस की, जिसे हिंदी में वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक कहते हैं। इनके कंधे पर एक अशोक स्तंभ का चिन्ह और 2 स्टार होते हैं और उसके नीचे आईपीएस लिखा होता है। और मेट्रो सिटीज में इसी पद को एसडीसीपी यानी deputy commissioner of police selection grade के नाम से जाना जाता है। इन्हें प्रति माह 90,000 से 1,18,000 रुपये के लगभग वेतन मिलता है। अगली रैंक होती है DIGP की, जिसका पूरा नाम है deputy inspector general of police, जिसे हिंदी में पुलिस उप महानिरीक्षक कहते हैं, जिनके कंधे पर एक अशोक स्तंभ का चिन्ह और 3 स्टार होते हैं और उसके नीचे IPS लिखा होता है और इन्हें 95,000 से 1,31,000 रुपए के लगभग वेतन मिलता है। अगली रैंक होती है IGP यानी इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस की, जिसे हिंदी में महानिरीक्षक कहते हैं। इनके कंधे पर एक स्टार और छड़ी कृपाण से क्रॉस बना होता है और उसके नीचे IPS लिखा होता है। इन्हें प्रति माह 1,10,000 से 1,44,000 के लगभग वेतन मिलता है। अगली रैंक होती है ADGP की, जिसका पूरा नाम additional director general of police होता है और इसे हिंदी में अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक कहते हैं। इनके कंधे पर अशोक स्तंभ का चिन्ह और छड़ी कृपाण से क्रॉस बना होता है और नीचे IPS लिखा होता है। इन्हें प्रति माह 1,30,000 से 1,50,000 रुपए के लगभग वेतन मिलता है। अगली रैंक होती है DGP की, जिसका पूरा नाम डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस होता है। इन्हें हिंदी में पुलिस महानिदेशक कहते हैं। इनके कंधे पर अशोक स्तंभ का चिन्ह और छड़ी कृपाण से क्रॉस बना होता है और नीचे IPS लिखा होता है। इन्हें प्रति माह 1,45,000 से 1,80,000 रुपए के लगभग वेतन मिलता है। अगला पद होता है DIB का, यानी डायरेक्टर ऑफ इंटेलिजेंस ब्यूरो का, जिसे हिंदी में खुफिया ब्यूरो निदेशक कहते हैं। इनके कंधे पर भी अशोक स्तंभ का चिन्ह, एक स्टार और छड़ी कृपाण से क्रॉस बना होता है और उसके नीचे IPS लिखा होता है, जिन्हें 1,50,000 से 2 लाख रुपए के लगभग वेतन मिलता है। तो दोस्तों ये थी सभी पुलिस विभाग की रैंक, उनके इंसिग्निया और उनकी salary. और इनके संबंध में आपका कोई भी सवाल है तो हमें कमेंट कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा।